हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं mannitol injection के बारे में, या आप लोग उसे mannitol सलाइन पानी भी बोल सकते हैं दोस्तों, लेकिन ज़्यादातर डॉक्टर लोग इसको इंजेक्शन ही बोलते हैं दोस्तों। उसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं, कहाँ कहाँ इसका उपयोग में लाया जाता है और किस प्रकार की बीमारी में लाया जाता है दोस्तों। उससे पहले वीडियो को अंत तक देखें, बीच में स्किप नहीं करें दोस्तों। स्वागत है आप सबका मेरा YouTube channel PK Verma health care पे। तो आज हम बात करने वाले mannitol injection के बारे में, इसका उपयोग कहां कहां लाया जाता है और किन किन बीमारियों में लाया जाता है दोस्तों। तो सबसे पहले चलिए अब हम बात करते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ लाया जाता है। तो दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति का Head injury हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, तो उस स्थिति में क्या होता है दोस्तों, ब्रेन में बहुत ज़्यादा चोट लग जाता है, जिसके कारण बहुत सारे दिक्कतें आ जाती है। तो उस स्थिति में पेशेंट को वोमिटिंग होने लगता है, चक्कर आने लगता है, या फिर दोस्तों उसका जो है नाक से ब्लीडिंग होने लगता है या कान से ब्लीडिंग हो जाता है। तो वहाँ पे भी दोस्तों इस इंजेक्शन को दिया जाता है, सलाइन की तरह इसे लगाया जाता है और स्लोली स्लोली इसे आईवी फ्लूइड किया जाता है दोस्तों। और इसके अलावा अगर किसी भी प्रकार की Head injury है, जैसे किसी व्यक्ति का एपिलेप्सी है, मिर्गी है या किसी प्रकार की दौरा पड़ता है, तो उस स्थिति में भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है दोस्तों, धीरे धीरे स्लोली आईवी डिप करके दोस्तों। या इसके अलावा किसी पेशेंट का बहुत ज़्यादा हाइपरटेंशन हो जाता है, बीपी हाई हो जाता है, जिसके कारण ब्रेन काम करना बंद कर देता है, उस स्थिति में दोस्तों हाइपरटेंशन को, बीपी को कम करने के लिए वहाँ पे भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है दोस्तों। या दोस्तों इसके अलावा बहुत सारे परेशानियों में, जैसे किसी व्यक्ति का जो है पागलपन हो गया है या पागलपन जैसा सिम्टम उसमें आ रहा है, दिमाग काम नहीं कर रहा है या बेहोशी की हालत में है दोस्तों, किसी पेशेंट जो है बहुत दिनों से बेहोश हो गया है, बेहोशी की हालत में है, तो उसको ठीक करने के लिए इंजेक्शन लगातार कंटिन्यू लगाते हैं दोस्तों, बिल्कुल डीप। और दोस्तों ये जो इंजेक्शन है 100 एम एल में आता है और 300 एम एल में आता है दोस्तों। 100 एम एल का आता है दोस्तों और शीशा फॉर्म में भी आता है और 300 एम एल वाला भी शीशा फॉर्म में आता है। लेकिन उसके अलावा दोस्तों 100 एम एल वाला आपको प्लास्टिक फॉर्म में भी ये आता है दोस्तों, प्लास्टिक का बोतल में भी आता है। ये आपको कहीं भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा दोस्तों। और ये बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है जो है स्पेशल Head injury के लिए है दोस्तों। या इन सब चीज़ों के अलावा जैसे व्यक्तियों में बहुत सारे सिम्टम देखा गया है, जैसे अचानक व्यक्ति जो है उस, उसको नींद आ जाता है और अचानक उसका जो है आँख खुल जाता है और घबराहट जैसा फील करता है, बेचैनी लगता है या चिड़चिड़ापन लगता है, जिसके कारण पेशेंट जो है बेहोशी के हालत में हो जाता है, फिर होश में आता है, तो उस स्थिति को भी ठीक करने के लिए ये इंजेक्शन दिया जाता है दोस्तों। या इसके अलावा जैसे Head injury एक्सीडेंट हो जाने के कारण सिर बहुत ज़्यादा फट जाता है, उसका जो है नस कहीं पे कट जाता है, जिसके कारण ब्लड सर्कुलेशन में दिक्कत हो जाता है, जिससे पेशेंट को चक्कर आता है, उल्टी होता है बहुत ज़्यादा, सिर बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द करता है, तो उसको भी ठीक करने के लिए इंजेक्शन दिया जाता है आईवी स्लोली। इसे दोस्तों 100 एम एल कंटिन्यू कर सकते हैं या 300 एम एल आप कंटिन्यू पेशेंट को चढ़ा सकते हैं दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों कोई पेशेंट जैसे कोमा में चला जाता है Head injury के कारण, एक्सीडेंट के कारण या किसी दौरा के कारण पेशेंट कोमा में चला जाता है और होश में नहीं आता है, तो उसको भी ठीक करने के लिए डॉक्टर लोग इस इंजेक्शन को ही उपयोग करते हैं और लगातार इसको चढ़ाते हैं दोस्तों। दोस्तों ये जो इंजेक्शन है बिल्कुल नॉर्मल सलाइन की तरह है, देखने में आपको वाइट ही रहेगा, लेकिन जब इसको बाहर निकालते हैं तो जमा जमा जैसा वाइट वाइट हो जाता है दोस्तों। अगर वेन में चढ़ रहा है तब तक ठीक है, लेकिन इसी इंजेक्शन को अगर आप बाहर थोड़ा सा निकालते हैं तो वाइट जम जाता है जैसे पाउडर की तरह दोस्तों, लेकिन देखने में ऐसा कुछ ऊपर से होता नहीं है दोस्तों, बिल्कुल आप लोगों को जनरल सलाइन की तरह ही दिखेगा दोस्तों। या इन सब चीज़ों के अलावा जैसे किसी पेशेंट का ब्रेन हेमरेज हो जाता है तो उस स्थिति में भी ये इंजेक्शन दिया जाता है दोस्तों। या किसी पेशेंट का ब्रेन एडिमा हो जाता है, अब ब्रेन में पानी भर जाता है, सूजन हो जाता है, तो उसको भी ठीक करने के लिए ये इंजेक्शन चढ़ाया जाता है दोस्तों। और इसके अलावा जैसे किसी पेशेंट का चोट लग जाता है, Head injury हो जाता है, वहाँ पे ब्लड क्लोटिंग हो जाता है, तो उसको भी ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग में लाया जाता है दोस्तों। दोस्तों ये जो इंजेक्शन है 12 वर्ष के ऊपर के लोग को ही दें 300 एम एल का दोस्तों, और 12 वर्ष के नीचे के अगर बच्चों में चढ़ाना है तो आप 100 एम एल का इंजेक्शन चढ़ा सकते हैं दोस्तों। बिल्कुल स्लोली चढ़ाना होता है दोस्तों। यंग, बुजुर्ग, बच्चा सभी लोग को ये इंजेक्शन दिया जाता है, लेकिन बिल्कुल स्लो चढ़ाया जाता है दोस्तों। दोस्तों ये इंजेक्शन जो है डॉक्टरी सलाह से ही लें, ऐसे खुद से लेने का कोशिश नहीं करें दोस्तों। ये जो इंजेक्शन है डॉक्टर के सलाह से ही लिया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप सब इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करना नहीं भूलें दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।